नमस्कार दोस्तों, साहित्य समाधान के मंच से मैं डॉ. रीता गौड़ आपके, आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, आज के सत्र से हम Assistant Professor के पाठ्यक्रम में प्रस्तावित दूसरी कृति पर बात करने वाले हैं, क्योंकि भ्रमर गीत का पाठ्यक्रम हम पूरा पढ़ चुके हैं और प्रश्नोत्तर के वीडियो पहले से ही मौजूद हैं चैनल पर, तो आप उनसे अपनी पकड़ मजबूत कीजिए भ्रमर गीत पर और सूरदास के जीवन और कृति परिचय पर, उनसे संबंधित तथ्यों पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र, जिसमें हम कवितावली जो हमारे पाठ्यक्रम में है उसके परिचय की के विषय में सामान्य जानकारी प्राप्त करेंगे। दूसरी बात, जहां तक तुलसीदास जी के जीवन परिचय का प्रश्न है, उनकी कृति परिचय का प्रश्न है, हमारा एक वीडियो पहले से ही बालकांड भाग एक के नाम से चैनल पर है, आप उसे देखिए, उसमें विस्तार से तुलसीदास जी के जीवन और उनके कृति परिचय पर बातचीत की गई है। तो चलिए शुरू करते हैं कवितावली पर चर्चा। सबसे पहले बात, हम इन विद्वानों के मतों से इस सत्र की शुरुआत करेंगे, क्योंकि इन विद्वानों के मतों को अगर हमने अपनी समझ में बिठा लिया, अपनी बुद्धि में बिठा लिया, अपने हृदय में बिठा लिया, तो हम आसानी से कवितावली के मूल स्वरूप को, उसकी विषय वस्तु को जान पाएंगे। तो देखिए, बच्चन सिंह लिखते हैं, मानस से भिन्न रचनाओं में, मानस का क्या अर्थ है? रामचरितमानस। मानस से भिन्न रचनाओं में विशेष रूप से, अब कौन सी रचनाओं से तुलना कर रहे हैं रामचरितमानस की? विशेष रूप से विनय पत्रिका, कवितावली और हनुमान बाहुक। देखिए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंतर है रामचरितमानस में विनय पत्रिका, कवितावली और हनुमान बाहुक में। ये तुलसीदास जी के जीवन के मध्यकाल की रचना है और काफी प्रौढ़ कृति है, लेकिन ये तीनों कृतियां उनके जीवन के अवसान के समय की हैं। तो ये तो अंतर है कि एक कवि, हमको जानकारी मिलती है कि एक कवि जो पहले राम की भक्ति के प्रभाव से एक आदर्श को लेकर चलता है, लोक मंगल के उद्देश्य को लेकर चलता है, किस तरह से धीरे-धीरे अपने जीवन के अंतिम पड़ाव तक आते-आते वो यथार्थवादी हो जाता है और उसे जरूर, उसे जरूरत महसूस होती है कि समाज को इस यथार्थ से रूबरू कराना, इससे अवगत कराना बहुत जरूरी है। और वही उनकी कोशिश विनय पत्रिका, कवितावली और हनुमान बाहुक में देखने को मिलती है। तो बच्चन सिंह लिखते हैं कि जिस तुलसीदास के दर्शन होते हैं वे मानस के तुलसीदास से किंचित भिन्न है। अब क्या भिन्नता है मानस, रामचरितमानस लिखने वाले कवि तुलसीदास और विनय पत्रिका और कवितावली और हनुमान बाहुक लिखने वाले तुलसीदास में, इस अंतर के विषय में आगे कहते हैं।
यहाँ न रामकथा कली कलुष विभंजन है और न राम राज्य का भावना लोक। यानी रामचरितमानस में बच्चन सिंह की मान्यता है और जो कि काफी सही भी है कि रामकथा, रामचरितमानस में रामकथा का जो रूप है वो इस रूप में प्रस्तुत किया गया है कि वहां रामकथा को कली कलुष विभंजनी कहा गया है। कली कलुष विभंजनी का क्या अर्थ है? कलयुग की, कलयुग के दुष्प्रभाव, यानी कलुष यानी कालिमा, दुष्प्रभाव को नष्ट करने वाली। यहां पर रामकथा को इस रूप में प्रस्तुत किया गया, यानी एक आदर्श रूप यहाँ रामकथा का प्रस्तुत है और न राम राज्य का भावना लोक। लेकिन कवितावली, हनुमान बाहुक और विनय पत्रिका में ये कलयुग के दुष्प्रभाव को करने वाली नहीं है, बल्कि और ना ही यहाँ पर जो भावना लोक, कवि, कवि की जो भावनामयता, जो भावनाओं में राम की कथा के भाव में डूबने की, भक्ति भाव में डूबने की जो प्रवृत्ति है, वो भी हमें इन तीनों रचनाओं में देखने को नहीं मिलती। यहाँ दुख ही दुख है। दुख क्यों है? क्योंकि कवि आदर्शवाद, मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप, पुरुषोत्तम के रूप में राम का चरित्र चित्रण करके आगे, बहुत आगे आ चुका है और अब उसकी आंखों के सामने केवल और केवल वो कटु यथार्थ है जो उसे अपने परिवेश में चारों ओर दिखाई दे रहा है और उस परिवेश में है कष्ट, पीड़ा, अकाल और महामारी जैसी तकलीफें। तो वो लिख, इसलिए उसके आंखों के सामने दुख है। तो यहां तो दुख ही दुख है, यूटोपियाई दुनिया से अलग यथार्थ की दुनिया। यानी सबसे महत्वपूर्ण जो परिवर्तन है बच्चन सिंह के अनुसार रामचरितमानस और कवितावली में, वो ये है कि रामचरितमानस का जो लोक है, जो परिवेश है, वो यूटोपियाई लोक है। यूटोपियाई लोक क्या होता है? यूटोपिया का अर्थ होता है कल्पना, यानी यूटोपियाई लोक का अर्थ हुआ कल्पना लोक। यानी यह जिस आदर्श की वहां बात की गई है वैसा सामान्यतः जीवन में संभव होता ही नहीं, यानी उसे बच्चन सिंह के कल्पना लोक मानते हैं, यानी यूटोपियाई दुनिया मानते हैं। लेकिन कवितावली, विनय पत्रिका और हनुमान बाहुक में जो परिवेश है वो यथार्थ की दुनिया से संबंधित है, यानी जीवन के कड़वे यथार्थ से, परि, परि, परिवेश की कड़वी सच्चाई से संबंधित है। आगे चलते हैं। तुलसीदास इसके दृष्टा ही नहीं भोक्ता भी थे। एक और बहुत महत्वपूर्ण बात पर दृष्टि डालते हैं बच्चन सिंह, हमारा ध्यान आकर्षित करते हैं। वे कहते हैं कि रामचरितमानस में राम कथा को देख रहे हैं, भक्ति भाव में डूब रहे हैं तुलसीदास, लेकिन कवितावली में वे जिन पीड़ाओं की बात करते हैं उन पीड़ाओं को केवल परिवेश में देखते ही नहीं है बल्कि उन्हें स्वयं भोगते भी हैं। यानी यहां पीड़ाएँ परिवेश की नहीं है, जन की नहीं है, बल्कि स्वयं तुलसीदास जी की भी हैं। यानी परिवेश की पीड़ाओं को तुलसीदास स्वयं भी अनुभव कर रहे हैं। यही कारण है कि डॉक्टर बच्चन सिंह लिखते हैं कि वे दृष्टा नहीं है, यानी केवल देखने वाले नहीं है, बल्कि उन पीड़ाओं का भोग करने वाले, उनको सहने वाले भी हैं। कलिकाल का अर्थ है, अब कलिकाल, जिस कलिकाल की बात यहाँ की गई है उसके विषय में बच्चन सिंह कहते हैं कि कलिकाल का अर्थ है सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी की उत्तर भारत में व्याप्त आर्थिक भौतिक अव्यवस्था के साथ अकाल और महामारी। यानी कलयुग, कलिकाल को किस रूप में यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है? सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी यानी मध्यकालीन भारत, उसमें उत्तर भारत में आर्थिक दुरवस्था जो थी, भौतिक अव्यवस्था किस प्रकार की थी कि जीवन की दैनिक दैनिक उपयोग की वस्तुएँ भी लोगों को उपलब्ध नहीं थी, और दूसरी बात प्राकृतिक प्रकोप से भी प्रजा पीड़ित थी, अकाल पड़ रहे थे, महाभारी महामारी का आतंक फैला हुआ था, सब तरफ पीड़ा पीड़ा कष्ट कष्ट ही सब तरफ दिखाई दे रहे थे। तो कलिकाल के रूप में जिस परिवेश का चित्रण हुआ है वो वास्तव में मध्यकाल का मध्यकाल की दुरवस्था का चित्रण है। दूसरे शब्दों में राम राज्य के स्थान पर कलिकाल राज्य, यानी कवितावली में जो जिस राज्य का चित्रण हुआ है वो राम राज्य का नहीं है बल्कि कलिकाल का है, यानी कलयुग के प्रभाव का राज्य यहाँ चित्रित हुआ है। ये अंतर है रामचरितमानस में और कवितावली में। यानी रामचरितमानस राम राज्य की एक सुंदर कल्पना प्रस्तुत करता है, लेकिन कवितावली में कलिकाल का राज्य जीवन के परिवेश के यथार्थ को अभिव्यक्त करता है। आगे वे लिखते हैं, मानस में कलिकाल का सैद्धांतिक वर्णन है, यानी रामचरितमानस में कलयुग के प्रभाव का उत्तरकांड में वर्णन किया गया है, कलयुग का कैसा स्वरूप है, कैसे लोग हैं, कैसे परिवार टूट रहे हैं, कैसी स्त्रियाँ हैं, कैसे पुरुष हैं, ये सारी बातें जो है केवल सिद्धांतों में है, क्योंकि परिवेश से जुड़ी हुई नहीं है, केवल सैद्धांतिक वर्णन है। लेकिन किंतु परवर्ती ग्रंथों में, परवर्ती ग्रंथ विनय पत्रिका, कवितावली और हनुमान बाहुक, उनमें सारा देश ही कलिकाल के जबड़े में फंसा हुआ है। यानी परिवेश में जो कुछ अनाचार, व्यभिचार, जो दुरवस्था, पीड़ा, वो सब दिखाई दे रही है, कवि उसे ही यहाँ प्रस्तुत कर रहे हैं। इसका प्रतिनिधित्व काशी करती है, और क्योंकि तुलसीदास जी का जीवन, अधिकांश जीवन काशी में व्यतीत हुआ था, तो काशी के परिवेश को आधार बनाकर ही उन्होंने कलयुग के प्रभाव का चित्रण किया है। यही कारण है कि बच्चन सिंह लिखते हैं कि इसका प्रतिनिधित्व काशी करती है और काशी के माध्यम से वो संपूर्ण भारत की उस मध्यकालीन दुरवस्था की ओर संकेत करते हैं। यहाँ कवि समाज स्वीकृत मान्यताओं की स्थापना के स्थान पर निजी अनुभव का साक्षात्कार करता है। यानी मानस में समाज की जो मान्यताएँ हैं रामचरितमानस में, उनकी स्थापना करता हुआ दिखाई देता है कवि। लेकिन विनय पत्रिका, कवितावली और हनुमान बाहुक में वो अपने निजी अनुभवों को, परिवेश को लेकर उनके जो निजी अनुभव हैं उनको यहाँ अभिव्यक्त किया गया है। मानस में आस्था और ईमानदारी है तो विनय पत्रिका, कवितावली और हनुमान बाहुक में प्रामाणिकता। यानी मानस में कवि का श्री राम के व्यक्तित्व में, चरित्र में, उनकी भक्ति में विश्वास दिखाई देता है, पूरा ईमानदारी से पूरी एकाग्रता, पूरा समर्पण दिखाई देता है। लेकिन विनय पत्रिका, कवितावली और हनुमान बाहुक में जो कुछ प्रस्तुत किया गया है, जो कुछ चित्रित है, वो पूरी तरह से यथार्थ होने के कारण प्रामाणिक भी है। ये तो बात हुई जो डॉक्टर बच्चन सिंह के द्वारा कही गई मानस और कवितावली के विषय में, जो हमें जाननी चाहिए। उम्मीद करती हूं कि जो मूल स्वरूप है, जो भिन्नता है रामचरितमानस और कवितावली में, वो आपको काफी अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं हिंदी साहित्य कोश भाग दो में क्या कहा गया है। कवितावली का काव्य शिल्प मुक्तक काव्य है। एक और भिन्नता, रामचरितमानस एक महाकाव्य है, लेकिन कवितावली का काव्य शिल्प प्रश्न पूछा जा सकता है, ये मुक्तक काव्य है। अब दोनों की विषय वस्तु राम, श्री राम के जीवन से संबंधित है, तो फिर ये मुक्तक काव्य क्यों, वो महाकाव्य क्यों, प्रश्न उठता है। तो इसके बारे में ये ध्यान में रखिए आप कि रामचरितमानस में राम की कथा को क्रमबद्ध रूप में, एक कथा के रूप में, एक प्रवाह के रूप में, एक निरंतरता के रूप में प्रस्तुत किया गया है। लेकिन यहां मुक्तक काव्य में यानी कवितावली में श्री राम के जीवन से संबंधित कुछ चुने हुए प्रसंगों को ही उठाया गया है, इसलिए ये मुक्तक काव्य है। इसमें घटनाओं का वो क्रमबद्ध वर्णन नहीं मिलता जो रामचरितमानस में है। अगला, उक्तियों की विलक्षणता, अनुप्रासों की छटा, लयपूर्ण शब्दों की स्थापना कथा वाक्य छंदों में दर्शनीय है। अब देखिए, वो दोहा चौपाई शैली में है, यहाँ कविता सवैया छप्पे आदि छंदों का प्रयोग किया गया है। दूसरी बात, ये विशिष्टताएं हैं। मान लीजिए इस तरह का प्रश्न आए कि कवितावली से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन असंगत है, तो आपको ये विशिष्टताएं शिल्प की जो है कवितावली की वो ध्यान में होनी चाहिए। एक तो उक्तियों की विलक्षणता है, यानी अद्भुत उक्तियों का प्रयोग किया है यहाँ पर। अनुप्रासिक सौंदर्य है, यानी अनुप्रास अलंकार हर पंक्ति में जब हम पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि हर पंक्ति में कहीं ना कहीं अनुप्रास अलंकार है, कहीं छेकानुप्रास है, कहीं वृत्त्यानुप्रास है, कहीं लाटानुप्रास है। और एक लयपूर्ण शब्दों की स्थापना है। शब्द इस प्रकार प्रयोग में लाए गए हैं, यानी शब्द योजना इस प्रकार की है कि उससे कविता में एक लय बनती है कवितावली के छंदों में, और उसमें पाठक रम जाता है। उसके बाद छंदों का जो सौंदर्य है वो भी यहाँ अद्भुत है, रामचरितमानस से पूरी तरह से भिन्न है। आगे चलते हैं। आगे रीतिकाल में, अब हिंदी साहित्य कोश कहता है कि आगे रीतिकाल में ये काव्य शैली यानी ये मुक्तक काव्य शैली बहुत लोकप्रिय हुई और इस प्रकार तुलसीदास इस काव्य शैली के प्रथम कवियों में ज्ञात होते हैं। फिर भी उनकी कवितावली के छंदों में पूरी प्रौढ़ता दिखाई देती है, यानी यद्यपि उस मुक्तक काव्य परंपरा में तुलसीदास प्रथम प्रयोग का दिखाई देते हैं, लेकिन फिर भी उनके छंद प्रयोग को देखें तो छंद प्रयोग में जो सौंदर्य है, जो प्रौढ़ता है, जो उत्कृष्ट प्रयोग का प्रयोग का जो कौशल है, उससे ऐसा लगता नहीं कि वे तुलसीदास इस काव्य शैली के प्रथम प्रयोक्ता कवियों में से हैं। आगे वे लिखते हैं, कुछ छंद तो मुक्तक शिल्प की दृष्टि से इतने सुंदर बन पड़े हैं कि उनसे सुंदर छंद पूरे रीति साहित्य में भी कदाचित ही मिल सकेंगे। यानी कुछ प्रसंगों में छंदों का इतना सुंदर प्रयोग किया गया है कि रीति साहित्य में इस अनुकरण पर जो बाद में कविता, जो साहित्य लिखा गया, उसमें भी छंदों का वो सुंदर सौंदर्य, अद्भुत सौंदर्य, वो विलक्षणता, वो विशिष्टता दिखाई नहीं देती। अब बात आती है कि कवितावली की विषय वस्तु क्या है। तो एक मोटी सी बात है कि राम कथा कवितावली की विषय वस्तु है, ये एक सामान्य तथ्य है। अब इसमें क्या-क्या प्रस्तुत किया गया है? राम कथा प्रस्तुत की गई है, पूरी कथा नहीं है, केवल श्री राम के जीवन से संबंधित कुछ चुने हुए प्रसंगों को यहाँ पर उठाया गया है। नाम की महिमा, राम नाम के जप की क्या महिमा है उस पर चर्चा की गई है और तुलसी ने अपने समय के भारत की स्थिति को यहाँ अभिव्यक्त किया है, जो कि हम अभी सांकेतिक रूप में बच्चन सिंह के कथन में पढ़ ही चुके हैं। इसका काव्य रूप है मुक्तक काव्य, जिसकी चर्चा हम हिंदी साहित्य कोश भाग दो के कथन में कर चुके हैं। भाषा है ब्रज, ये भी प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि इसकी कवितावली की या निम्नलिखित कृतियों में से किस कृति की भाषा ब्रज है या किसकी भाषा ब्रज नहीं है, इस प्रकार के भी प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। रामचरितमानस अवधि भाषा में लिखा गया महाकाव्य है और कवितावली ब्रज भाषा में लिखा गया एक मुक्तक काव्य है। अब इसमें जो छंद प्रमुखतः प्रयोग में लाए गए हैं वे हैं कवित्त, सवैया और छप्पय आदि। आगे चलते हैं। इसका रचना काल हिंदी साहित्य कोश के अनुसार संवत 1655 से 1680 के मध्य माना गया है। इसमें सात कांड हैं। जिस तरह से रामचरितमानस में सात कांड है, यानी कांडों की व्यवस्था कवितावली में भी है, सात कांड है और इनका क्रम आपको याद रहना चाहिए, वही क्रम है जो रामचरितमानस में है। पहला बाल कांड है, फिर अयोध्या कांड, फिर अरण्य कांड, फिर किष्किंधा कांड, फिर सुंदर कांड, फिर लंका कांड और उत्तर कांड। अब प्रत्येक कांड में कितने कितने छंद हैं, ये भी कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो उन छंदों की यहाँ संख्या भी दी गई है जो आपको कंठस्थ कर लेने हैं। बाल कांड जो कवितावली का है उसमें 22 छंद हैं, अयोध्या कांड कवितावली का है उसमें 28 छंद हैं, अरण्य कांड में एक छंद है। ध्यान देंगे, केवल एक छंद है अरण्य कांड में। अरण्य कांड और किष्किंधा कांड दोस्तों दो कांड ऐसे हैं कवितावली के जिनमें केवल एक एक छंद है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि यहाँ पर चुने हुए प्रसंगों को उठाया गया है, क्रमिक पूरी की पूरी विस्तृत कथा का यहाँ पर जिक्र नहीं किया गया है। किष्किंधा कांड में भी एक छंद है। प्रश्न बन सकता है कि कवितावली के किस कांड में एक छंद है, तो आप किष्किंधा कांड और अरण्य कांड को स्मृति में रख लेंगे। सुंदर कांड में 32 छंद है, लंका कांड में अट्ठावन छंद है, उत्तर कांड में एक छंद है। प्रश्न बन सकता है कि कवितावली का सबसे बड़ा कांड कौन सा है, तो आपका उत्तर होना चाहिए एक सौ तिरासी छंदों वाला उत्तरकांड। इस प्रकार कवितावली के सातों कांडों के कुल छंदों की संख्या है 325, ये भी आपको याद में रख लेना है। अब कवितावली के विविध कांडों की संक्षेप में विषय वस्तु क्या है उस पर एक नजर डाल लेते हैं। बाल कांड में यहाँ वर्णन किया गया है श्री राम के बाल रूप की झांकी प्रस्तुत की गई है, उनके सौंदर्य का चित्रण किया गया है। उसके बाद उनकी बाल लीलाओं का वर्णन है और उस बाल लीला के वर्णन के बाद सीधे धनुर्यज्ञ आ जाता है, यानी धनुर्यज्ञ यानी जब धनुष भंग करके सीता जी के साथ विवाह हुआ श्री राम का, वो प्रसंग यहाँ चित्रित किया गया है। उसके बाद परशुराम लक्ष्मण संवाद आ जाता है और यहीं पर बालकांड समाप्त हो जाता है। फिर आता है अयोध्या कांड। अयोध्या कांड में बिना सारे प्रसंगों की चर्चा करते हुए कवि यहाँ पर सीधे राम, श्री राम को लक्ष्मण और सीता जी सहित वन की ओर जाते हुए बताते हैं। उसके बाद सीधा वे उस प्रसंग पर आते हैं जबकि केवट ने अपनी नौका में बिठाने के पहले उनका पाद प्रक्षालन यानी उनके चरण धोने की अनुमति मांगी थी। तो गुह का, ये गुह कौन है? ये है केवट। केवट का पाद प्रक्षालन का जो प्रसंग है वो यहाँ चित्रित किया गया है। फिर वन मार्ग में जब सीता जी, लक्ष्मण जी और श्री राम के साथ में पैदल जा रही हैं, तब जो जिन जिन गाँव से वो गुजरती हैं वे ग्रामवासी आपस में उनके कोमल शरीर को देखकर, उनके सौंदर्य को देखकर जो बातें करते हैं, उन बातचीतों का वर्णन भी यहाँ तुलसीदास जी ने किया है। वन में श्री राम के शिकार करने का चित्रण है और मुनियों से, विभिन्न मुनियों से वे मिलते हैं और उनकी गतिविधियों का चित्रण भी प्रसंगवश तुलसीदास जी ने कवितावली में किया है। अब बात आती है अरण्य कांड की। जैसा कि हमने भी पढ़ा, अरण्य कांड में केवल एक छंद है और उस एक छंद में क्या वर्णित है प्रश्न पूछा जा सकता है। अरण्य कांड के एक छंद में जब मारीची स्वर्ण मृग का रूप धारण करके सोने के हिरण का रूप धारण कर आते हैं तो किस प्रकार राम उनको उसका वध करने के लिए, उसका शिकार करने के लिए उसके पीछे भागते हैं, केवल इस प्रसंग का वर्णन किया गया है अरण्य कांड में, क्योंकि उसमें एक ही छंद है। अब बात आती है किष्किंधा कांड की। किष्किंधा कांड में भी एक छंद है और उस एक छंद में हनुमान जी के समुद्र लांघने का वर्णन यहाँ पर किया गया है। अब आता है सुंदरकांड। सुंदरकांड में हनुमान जी लंका पहुँचते हैं और अशोक वाटिका में सीता जी के दर्शन करते हैं, उसका चित्रण है। फिर वे लंका दहन करते हैं, उस घटना का यहाँ पर चित्रण किया गया है। सीता जी से हनुमान जी विदा लेते हैं, उस प्रसंग का वर्णन है और श्री राम जी की उदारता का वर्णन यहाँ पर किया गया है। अब आता है लंका कांड। लंका कांड में लंका दहन से राक्षस जो चिंतित हो जाते हैं उनकी चिंता का वर्णन है। त्रिजटा एक राक्षसी है जो राम की महिमा को जानती है और हृदय में श्री राम की भक्त भी है। वो सीता जी को आश्वासन देती है कि शीघ्र ही श्री राम प्रभु आएँगे और उन्हें यहाँ से ले जाएँगे। श्री राम की महिमा का यहाँ पर वर्णन किया गया है, जिसको झूलना शीर्षक के अंतर्गत प्रस्तुत किया गया है।
फिर उसके बाद समुद्र पर श्री राम के सेतु बनाने का वर्णन है यहाँ। अंगद का श्री राम के दूत के रूप में रावण के दरबार में उपस्थित होने का चित्रण भी यहाँ पर किया गया है। ये है लंका कांड की घटनाएँ। इसके बाद रावण और मंदोदरी संवाद है, क्योंकि मंदोदरी आशंकित है, भयभीत है और वो श्री राम की महिमा को जानती है, तो वो कोशिश करती है कि रावण को समझाया जा सके ताकि वे प्रभु से बैर ना लें, लेकिन रावण रावण समझता नहीं है। इसके बाद राक्षस और वानरों के बीच जो युद्ध होता है, यानी लंका में जो युद्ध होता है, उसकी चर्चा की गई है, उसका वर्णन है। लक्ष्मण जी की मूर्छा का वर्णन किया गया है, फिर युद्ध समाप्ति का वर्णन किया गया है। इसके बाद आता है अंतिम कांड कवितावली का, वो है उत्तरकांड। देखिए यहाँ पर जैसे हमने उत्तरकांड जब रामचरितमानस का पढ़ा था तो उसमें श्री राम के अपने सभी सखाओं सीता जी और लक्ष्मण जी के साथ मिलकर अयोध्या लौटने की पूरा वर्णन किया गया था, उनके राज्याभिषेक का वर्णन किया गया था, अयोध्या नगरी का वर्णन किया गया था। वैसा कोई वर्णन कवितावली में नहीं है। यहाँ श्री राम की कृपालुता का वर्णन है। तुलसी द्वारा केवल राम से ही मांगो से संबंधित भावाभिव्यक्ति की गई है, यानी तुलसीदास जी कहते हैं कि इस संसार में सांसारिक जनों से मांगने से कुछ भी लाभ नहीं, केवल मांगना है तो श्री राम से मांगो, इस तरह की भावनाएँ यहाँ भी व्यक्त की गई हैं। फिर तुलसीदास जी द्वारा उद्बोधन भी दिया गया है, जनता का मार्गदर्शन भी किया गया है। फिर कुछ विनय के छंद हैं जो प्रभु की, श्री राम की भक्ति से भरे हुए छंद हैं जो यहाँ पर प्रस्तुत किए गए हैं। और फिर उसके बाद श्री राम ही प्रेम का सार हैं, इसका वर्णन यहाँ किया गया है। फिर नाम विश्वास, श्री राम के नाम में विश्वास रखना कितना आवश्यक है मुक्ति के लिए, कल्याण के लिए, सुख प्राप्ति के लिए, उसकी जहाँ पर चर्चा की गई है। कलयुग के प्रभाव का वर्णन है और राम नाम की महिमा का वर्णन है। और दोस्तों प्रसंगवश मैं बता दूँ कि ये तीनों ही बिंदु हमारे पाठ्यक्रम में है, नाम विश्वास, कलयुग वर्णन और राम नाम की महिमा, जिसको हम पढ़ेंगे। इसके बाद राम का गुणगान किया गया है, फिर राम के प्रेम की प्रधानता है पूरे जगत में, ये बताया गया है। फिर राम भक्त, भक्ति की याचना की गई है प्रभु से कि आप मुझे अपनी भक्ति प्रदान करें। प्रभु की महत्ता और दयालुता का वर्णन किया गया है। यहीं पर देखिए कई बार प्रश्न पूछा जा सकता है कि उत्तरकांड, कवितावली के उत्तरकांड में निम्नलिखित में से किसका वर्णन नहीं किया गया है। तो यहाँ पर अगर विकल्प में आए गोपियों का अनन्य प्रेम और विनय, तो आप ये सोचेंगे कि ये तो सूरदास जी वर्णित किया है, वो तो राम भक्त थे तुलसीदास जी, उन्होंने नहीं किया होगा। लेकिन कवितावली के उत्तरकांड में गोपियों के अनन्य प्रेम और उनकी विनय का भी चित्रण किया गया है, इस बात को आप ध्यान में रख लेंगे। सीता वट का वर्णन है, चित्रकूट का वर्णन है, तीर्थराज प्रयाग का सौंदर्य है और श्री गंगा जी की महिमा का वर्णन है। अन्नपूर्णा महात्म्य का वर्णन किया गया है क्योंकि सबसे बड़ा कांड है कवितावली का उत्तरकांड। शंकर की स्तुति की गई है और काशी में जो महामारी फैली उस महामारी के फैलने का वर्णन भी यहाँ पर किया गया है। और ये बिंदु काशी में महामारी फैलने का जो वर्णन है, ये बिंदु कवितावली को परिवेश के यथार्थ से जोड़ता है।
विविध छंदों में तुलसीदास जी का श्री राम के प्रति एकनिष्ठ भक्ति भाव ये भी यहाँ चित्रित किया गया है। अब कुछ एक और महत्वपूर्ण बातें हैं जो हमें कवितावली के विषय में जाननी चाहिए। पहली बात, प्रश्न पूछा जा सकता है कि कवितावली का प्रथम छंद कौन सा है, क्योंकि इस तरह के प्रश्न अक्सर परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं। तो देखिए, ये है जहां पर श्री राम प्रभु के बाल रूप के सौंदर्य का चित्रण किया गया है। एक स्त्री श्री राम के दशरथ, राजा दशरथ की गोद में श्री राम के बाल स्वरूप का वर्णन कर देखती है और अभिभूत होकर अन्य लोगों से कहती है, उसका वर्णन है यहाँ पर। बाल कांड की पंक्ति है, क्योंकि सबसे पहला कांड बाल कांड ही है। लिखते हैं तुलसीदास जी, अवधेश के द्वारे सकारे गई सुतगोद के भूपति लैनिक से। वो कहती है कि मैं अवधेश यानी अवध के अयोध्या के राजा दशरथ के द्वार पर सकारे यानी सुबह सुबह गई, तो उसी समय जब मैं वहां गई तो राजा दशरथ अपने सुत यानी पुत्र को गोद में लेकर के बाहर निकले। अवलोके हो सोच विमोचन को ठगी सी रही जे न ठगे दिख से। तो वो आगे कहती है कि उनको देखकर, किसको देखकर? बाल रूप, श्री राम के बाल रूप को देखकर अवलोक हो यानी मैं मैं सोच में पड़ गई, मैं सब कुछ भूल गई। सोच विमोचन यानी जो भी कुछ चिंताएं थी मेरी उन सबसे मैं मुक्त हो गई और ठगी सी रह गई उनके अद्भुत सौंदर्य को देखकर। और उस अद्भुत सौंदर्य को देखकर हे सखी, जो ठगे से ना रह जाते उनको धिक्कार है। तुलसी रंजन रंजित अंजन नैन सुखंजन जातक से। और आगे वो कहती है कि उनके नेत्र, तुलसीदास जी कहते हैं कि उनके नेत्र अंजन यानी काजल लगे हुए थे और बहुत सुंदर नेत्र थे, आनंद देने वाले नेत्र थे। और सुखंजन जातक से, खंजन पक्षी के नेत्रों को मानदंड माना गया है सौंदर्य का। और यह कैसा श्रेष्ठ खंजन पक्षी के जातक यानी बच्चे, क्योंकि श्री राम के बाल रूप के नेत्रों के सौंदर्य का वर्णन किया जा रहा है। तो कवि लिखते हैं कि खंजन पक्षी, सुंदर खंजन पक्षी के बच्चे के नेत्रों के समान सुंदर उनके नेत्र थे। रजनी ससी में समसील उभय नवनील सरोरु से। और उन नेत्रों को देखकर, क्योंकि श्यामल वर्ण के हैं श्री राम, ऐसा प्रतीत होता है मानो रात्रिकालीन चंद्रमा में समान आकृति वाले, समान विशेषताओं और गुणों वाले सुंदर नील कमल विकसित हो गए हों। और ये कवितावली का पहला छंद है और उस छंद में श्री राम के बाल रूप के सौंदर्य का वर्णन किया गया है। इस बात को आप भूलेंगे नहीं। कवितावली का अंतिम छंद कौन सा है? अंतिम छंद, क्योंकि उत्तरकांड अंतिम कांड है तो अंतिम कांड, अंतिम छंद उत्तरकांड से ही होगा। आश्रम बरन कलि विवश विकल भय, निज निज मरजाद मोटरी सी डार दी। देखिए तुलसीदास जी कहते हैं कि कलयुग का ऐसा प्रभाव है कि आश्रम व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था, ये सब लोगों ने छोड़ दिया है। सारी जितने भी सामाजिक नियम थे, धार्मिक नियम थे, उन सबको त्याग दिया है और सब विवश और व्याकुल दिखाई दे रहे हैं। और सबने इतनी सारी अपनी मर्यादाएं, अपनी कुल के अनुरूप, परिवेश के अनुरूप, धर्म के अनुरूप अपनी जो भी परंपराएं थी उन सबको मोटरी सी यानी गठरी, किसी गठरी को जैसे हम बोझ वाली गठरी को उठाकर अपने सिर से नीचे फेंक देते हैं, उसी तरह से लोगों ने उन्हें बोझ समझकर फेंक दिया है। शंकर सरोष महामारी ही ते जानियत, और चारों ओर काशी में महामारी फैली हुई है। इससे स्पष्ट है कि शंकर यानी शिवजी भगवान का क्रोध यहाँ पर प्रकट हो रहा है। साहिब सरोष दुनी दिन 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 दार्दी, और ये रोष दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, यानी महामारी का जो कुरूप को प्रभाव है उससे जनित जो पीड़ाएं हैं वे भी निरंतर बढ़ती जा रही हैं। नारी नर आरत पुकारत सुने न को, और स्त्री पुरुष इस महामारी से और जीवन की अन्य विषमताओं से पीड़ित होकर, आरत यानी पीड़ित होकर पुकारते हैं, लेकिन कोई उनकी उस पीड़ा को नहीं सुनता, यानी कोई उनकी पीड़ा से मुक्त करने के लिए सामने नहीं आता। काहू देवता ने मिल मोटी मोटी मार दी, और तुलसीदास जी कहते हैं कि ऐसा लगता है मानो किसी देवता ने कोई मोटी तांत्रिक साधना कर दी है जिसका तोड़ किसी को मिल नहीं रहा है। तुलसी सभी पाल सुमेरे कृपाल भाल राम। अब तुलसीदास जी कहते हैं कि यदि हम भयभीत होकर कृपालु दया के सागर श्री राम का स्मरण करें, समय सुकरुणा सराहे सनकार दी, तो स्मरण करने पर निश्चित रूप से करुणा के सागर और सभी को अपनी शरण में लेने वाले श्री राम इन पीड़ाओं को समाप्त कर देंगे, तुच्छ पीड़ाओं को समाप्त कर देंगे। कवितावली का प्रथम वर्णित विषय क्या है? श्री राम के बाल रूप के सौंदर्य का वर्णन, ये प्रथम वर्णित विषय है। ये सारे के सारे बिंदु उसी हिसाब से लिए गए हैं दोस्तों कि कवितावली से संबंधित कोई भी प्रश्न, सामान्य प्रश्न आए तो आपके पास उन सभी के उत्तर होने चाहिए। कवितावली का अंतिम वर्णित विषय क्या है? कवि कलयुग के प्रभाव से छिन्न भिन्न हुई आश्रम एवं वर्ण व्यवस्था, जो छंद हमने अभी अभी पढ़ा अंतिम छंद, उसमें इसी का वर्णन किया गया है। महामारी के दुष्प्रभाव, राम नाम के स्मरण की महिमा का वर्णन किया गया है। अंतिम वर्णित विषय ये है। कवितावली उत्तरकांड का प्रथम वर्ण्य विषय, उत्तरकांड का देखिए, पह बाल लीला का, बाल सौंदर्य का वर्णन किसका था? पूरी कवितावली के बाल कांड का प्रथम छंद था। लेकिन अब बात हो रही है उत्तरकांड का प्रथम वर्ण्य विषय क्या है, क्योंकि हमारे पाठ्यक्रम में उत्तरकांड है। राम की कृपालुता के वर्णन से उत्तरकांड का प्रारंभ, कवितावली के उत्तरकांड का प्रारंभ हुआ है। कवितावली की अब एक और बात ध्यान में देने की है कि कवितावली की बहुत सारी प्रतियां मिलती हैं अलग-अलग, लेकिन कुछ प्रतियों में उत्तरकांड में मात्र 177 छंद ही संकलित हैं। लेकिन काशी नागरी प्रचारिणी सभा द्वारा जो कवितावली उत्तरकांड में प्रस्तुत किया गया है उसमें एक सौ तिरासी छंद संकलित है, इसलिए यहाँ हमने एक सौ तिरासी छंदों को ही प्रामाणिक माना है। और इसी इन्हीं एक सौ तिरासी छंद यानी काशी नागरी प्रचारिणी सभा द्वारा जो प्रकाशित की गई है कवितावली की कृति, उसी को आधार बना करके इस कृति को प्रकाशित किया गया है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है।
तो ये हुआ दोस्तों एक छोटा सा कवितावली का परिचय। उम्मीद करती हूं कि कवितावली से संबंधित सभी महत्वपूर्ण तथ्यों की पृष्ठभूमि अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। और अब हम कवितावली के जो प्रस्तावित छंद हैं उत्तरकांड के, उनको पढ़ने के लिए बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो चुके हैं। अगले सत्र के इंतजार में रहिए। नमस्कार।